हेलो दोस्तों, वेलकम तो मैं चैनल सिवील कुमार आज की वीडियो में हम देखेंगे RCC reinforcement detail of slabs and schedule of slab detail क्या रहता है as per according to RCC drawing plan वो हमने पिछले वीडियो में देखा था कि beam का standard detail reinforcement क्या रहता है top bar क्या रहता है, main bar क्या रहता है bottom का, cuttle bar क्या रहता है extra in supports क्या रहता है in supports क्या रहता है, वो हमने पिछले वीडियो में देखा तो आभी की वीडियो में हम देखेंगे slab का reinforcement detail schedule of slab क्या रहता है, किस तरह से रहता है side पे किस तरह से slab schedule of plan पढ़ा जाता है, वो आज की वीडियो में हम देखेंगे slab का thickness कितना रहेगा, मोटा ही कितना रहेगा वो दुसरे column में यहाँ पे mention है जैसे कि S7 का यहाँ पे mention है 130, S2 का है 125, S8 का है 100 mm, तो उस तरह से slab का thickness यहाँ पे mention कर दिया है तो उस तरह से thickness side पे है के नहीं वो हमें चेक करना रहता है तिसरा column में type अब यह slab कौन से type का है अब यह slab normally 10 type का रहता है एक one way slab, दूसरा रहता है two way slab और तिसरा रहता है canty liver slab normally RCC में so one way slab का definition क्या रहता है जो भी हमारा slab का span है ly और lx so उसका definition क्या रहता है ly divided by lx is greater than 2 मतलब वो ly by lx का जो रेशो आएगा वो दो से जादा रहेगा so उसे one way slab कहते है और ly by lx divided by lx is less than 2 मतलब दो से कम रहेगा ly by lx का रेशो so उसे हम two way slab कहते है so normally यह हो गया one way और two way slab का two way slab का definition then उसके बाद आप यहाँ पर mention किया है main steel अभी main steel क्या रहता है main steel जो हमारा slab में हम provide करते है one way में हम shorter span में provide करते है आप देश सकते है main steel में अभी यहाँ पर दो कॉलम एक shorter span और longer span so और तिसरा उसके बाद 14 कॉलम में distribution so जब भी हमारा one way slab रहता है तो one way slab में हम shorter span में main steel प्रोवाइड करते है और distribution में जो हमारा longer span रहता है वह उदर वहाँ पर हम distribution प्रोवाइड करते है so अभी हम पहले start one way slab से करते है so अब देश सकते है s2 s2 का thickness कितना है 125 mm one way slab में अभी main steel मतलब कहा पर प्रोवाइड करना है shorter span में मतलब हमें alternate bent up बार अभी main steel मतलब हमारा हो गया alternate bent up बार हमें प्रोवाइड करना है जिसको हम क्रेंग बार भी कहते है so उसका detail क्या दिया है यहाँ पर alternate bent up बार है उसका detail है 10 mm का सलिया हमें यूज करना है उसमें कितने दूरी पर 125 mm center to center दूरी पर हमें 10 mm का main steel यहाँ पर यूज करना है shorter span के लिए only one way के लिए shorter span और जो हमारा longer span रहता है distribution steel जो longer span का detail यहाँ पर यहाँ पर यहाँ यहाँ पर 200 mm center to center यहाँ हमारा हो गया one way slab then उसी तरह से अभी हम देखते है two way slab अभी यह two way slab आप देख सकते है two way slab में आप देख सकते है main steel अभी two way slab में आप देख सकते हैं यहाँ पर two way slab में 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 shorter span longer span यहाँ पर देख सकते हैं shorter span longer span सो यहाँ पर दोनों तरफ स्टील प्रोवाइड है लेकिन उदर distribution नहीं दिया है क्योंकि two way slab का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर दोनों तरफ य डिरेक्शन और लस डिरेक्शन में longer span में भी हमारा 8 mm पा 125 mm center to center distance पे स्टील प्रोवाइड करना है मतलब shorter span में और longer span में two ways slab में आमें दोनों तरफ 8 mm काبة इस्टील यूज़ करना है कि यहाँ हे हमारा Two ways slab two ways slab में हमारा ओरbels रहता है shorter span और longer span travelling दोनों तरफ हमारा main steel लाता है है एभात है और वनेवेक्व स्लेभ में हमारा या और उना किया है और तैसरा पार्ट ह्या हमारा कैंटील आसके है नॉर्मली हम क्यांटी रिवर टे चज्जे में चज्जे का शॉटर स्पैन में में ज्यूज करते हैं जो रहता है अलटरनेट बेंट बैक स्टील और डिस्टुबिशन रहते हैं हमारा यहां पर मेंशन किया है मतलब लॉंगर स्पैन में यह हमारा 8 mm का 300 mm center to center cantilever तो अब इसका भी RCC deal किस तरह से रहेगा वो भी वीडियो में आप देख सकते हैं कि cantilever दिखा है और shorter span मतलब alternate bent up bar तो आप देख सकते हैं स्क्रीन के उपर alternate bent up bar किस तरह से रहता है इस तरह से हम alternate bent up bend back cantilever मतलब जो bent back मतलब क्या होता है जो bent होके back आता है विम में उसको हम alternate बार bent back उसे कहते हैं जो कि हमारा cantilever slab में use होता है और main steel हमारा alternate bent up bar हमारा one way में shorter span में use होता है और two way में हमारा shorter और longer span दोनों में हमारा main steel use होता है तो दोस्ता आप देख सती यसी तरह से हमारा यह हो गया schedule of slabs तो दोस्तो हमने अभी ज़स देखा schedule of slabs का देर उसके बाद हम देखते है standard detail of one way slab with bent bars आप देख सकते हैं यहाँ पर standard detail of one way slab with bent bars तो दोस्तो हमने अभी ज़स देखा की schedule of slabs मतलब slab में किस तरह से reinforcement रहता है main steel कहा रहता है distribution steel कहा रहता है slab का thickness कहा रहता है type of slab कहा रहता है अभी हम आगे बढ़ते है मतलब जिससे की standard of detail of one way slab with bent bars मतलब one way slab में bent of bars किस तरह से provide करते है उसका क्या standard रहता है वो अभी हम देखेंगे तो दोस्तो हम देख सेथे यह slab का एक section है यहापे mention किया है one way slab का जिस पर देख सेथे यह horizontal member है इस को हम slab कहते है और वर्टिकल मेंबर यहापे दिख रहा है यह बीम मैं यह दुसरा बीम है यह बीम के ऊपर हमारा slab rest है मतलब slab का लोड beam के ऊपर transfer हो रहा है beam का लोड column के ऊपर transfer होता है और column का लोड footing के ऊपर transfer होता है आप देशेते हैं यह slab सो यह slab का यहाँ पर मेंशन किया है thickness जिसके जिसके हमने पहले column में देखा है S1, S2 देन उसके बाद है हमारा thickness जो हमारे slab का thickness का part है जो हमारा beam में include रहता है सब्सक्राइब हमारा total यह beam का depth दिया है 600 mm तो यह beam का depth हम कहा से consider करते हैं स्लैप का floor level तक, जो हमारे 600 total हमारे यहां से लेकि यहां तक रहता है जो 600 में से हम सब्सक्राइब तो 600 में से 125 गया मैंस करेंगे 125 तिक्देस सब्सक्राइब से 600 में से और यह carbon मैंस करेंगे तो हमारा thickness कितना रहेगा यह लेकिए drop beam कितना रहेगा 475 mm रहेगा तो यह हमारा हो गया slab thickness यह beam support हो गया यह beam support हो गया यह slab का beam support हो गया यह दूसरा support हो गया तो यह beam support से concrete का beam support तक यह हमारा span हो गया तो यह हमारा clear span हुआ अब यह clear span के उपर हमारा जो standard detail रहता है slab का reinforcement का कि हमारा slab का one way slab में हमारा बेंटब बार कहां से हमारा बेंटब बार उटेगा वो यह क्लियर स्पैन के उपर ही डिपेंट रहते हैं आप देशते हैं यह अभी यह अल्टरनेट बेंटब बार का यहाँ पर ड्रॉइंग मेंशन किया गया है एक सीधा सलिया ऐसा जाकर और देन दुसरा बेंटब बार कहा रहें अगर एक सीधा जा है यह यह अमें ये देखना रहता है कि जो हमारा बेंटब जैसे कि आप देशते हैं जो हमारा बार जा रहा है यह सिधा सिधा बार है यहां से लेके यहां तक यहां से लेके यहां तक हमारा यह सिधा बार है तो यह आप देशते हैं फिर यह बेंट बार है जो हमारा बेंट है बेंट और देशते हैं यह कितने डिस्टंस पे कितने दूरी पे हमें उटाना है और आगे लेके जाना है तो 3000 mm में करनेंगे 3000 mm divided by 7 so हमारा 425 sorry 428.57 मतलब 428.57 यह beam support से हमारा 428.57 पे हमारा यह bend up bar उठेगा so यहाँ से हम bend up bar उठाएंगे और सिधा लेके यहाँ पे beam support तक जिदर हमारा 40 mm sorry beam का covering slap का covering होता है 20 mm 20 mm cover minus करके हम यहाँ तक हम bend up bar को लाएंगे so अब देशाते हैं यहाँ पे हमारा span खतम हो रहा है यह पहला span है यह दूसरा span so अब देशाते हैं यह span में भी दो type रहता है एक continuous slab और end support so यह हमारा हो गया end support span यह end support हो गया और यह हमारा हो गया continuous support span मतलब continuous क्या होता है कि हमारा एक span के आगे दूसरा span continue रहते है तो हम उसे continuous lag बोलते है और यहाँ पर हम देख सकते end support span पर हमारा bend up कहाँ पर उठेगा beam का support से LY7 मतलब यह clear span का LY7 लेंगे 3000 divided by 7 करेंगे so 428.57 पर हमारा यह bend up बार 45 degree में bend up बार यहाँ से लेकि यहाँ तक हमारा आ जाएगा उसी तरह से हमारा continuous support अभी जो हमारा continuous span है आप देख सकते हैं यह continuous span यह भी एक span है L1 और दूसरा आ गया यह L2 यहाँ पर mission किया है so यह L1 और L2 का मतलब क्या रहत है अभी हमारा यह beam support से हमारा यह continuous span हो गया 3000, 3000 divided by 5 कितना करेंगे तो कितना आएका 600 मतलब यह beam support से हमारा 600 यह beam support से हमारा 600 अभी आप देख सकते हैं यह वाला अभी उपर वाला हम देख सकते हैं बेंटब बार यह beam support से हमारा 600 लेकर हमारा यह बेंटब बार यहाँ पर उटा है और आगे continuous जाएगा तो हम continuous support 7 बोलते हैं तो उसी तरह से हम as per drawing साइट पे बेंटब हमारा L by 7 और L by 5 की इसाब से प्रॉपर तरीके से 45 डिग्री में उठाया है कि ने फीटर ने वो हम साइट पे चेक करते हैं जब भी हमारा slab का चेकिंग रहता है RCC में तो इस तरह से हम slab का cover उसी तरह से हमारा slab का bent up bar as per drawing L by 7 और L by 5 continuous span और end support span की according प्रॉपर तरीके से execute किया है कि इसाइट पे वो हम चेक करते हैं तो थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो